Shah Rukh Khan ने साल 2023 में पठान और जवान की शानदार सफलता के साथ ये साबित कर दिया कि उन्हें किंग की कुर्सी से हटाना इतना भी आसान नहीं है। बीते साल के वो बॉक्स ऑफिस किंग भी बने। पठान और जवान के साथ किंग खान ने दो ब्लॉकबस्टर फिल्में दी और उनकी मूवीज का सबसे ज्यादा कमाई करने का रिकॉर्ड अब भी बरकरार है। हालांकि 2018 के बाद किंग खान की जिंदगी में एक ऐसा समय आया था जिसमें उन्होंने प्रोफेशनल लाइफ से लेकर पर्सनल लाइफ तक काफी मुश्किल समय झेला। उनकी फिल्में जहां बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमाल नहीं कर पा रही थी, तो वहीं 2021 में उनके बड़े बेटे आर्यन को ड्रग्स केस मामले में कुछ समय तक जेल में रहना पड़ा। अब पहली बार Shah Rukh Khan ने बेटे आर्यन खान के अरेस्ट होने पर बात की और साथ ही बताया कि आखिर वो उस समय खामोश क्यों रहे। एक इंटरव्यू के दौरान खास बातचीत करते हुए शाहरुख ने अपनी जिंदगी की सबसे मुश्किल घड़ी के बारे में बताया। शाहरुख ने कहा, बीते चार पाँच साल मेरे और मेरे परिवार के लिए एक रोलर कोस्टर राइड की तरह रहा है। कोविड की वजह से आपकी जिंदगी में मुश्किलें आई होंगी। उस समय काफी फिल्में भी फ्लॉप हुई, जिसके बाद एनालिस्ट ने मेरे बारे में ये लिखना शुरू कर दिया कि मेरा समय खत्म हो चुका है। पर्सनल लेवल पर भी मेरी लाइफ में कुछ चीजें परेशान करने वाली हुई थी, जिनसे मैंने काफी कुछ सीखा है। मुझे लगता है जब मुश्किल घड़ी हो तो शांत रहना चाहिए, बहुत ज्यादा शांत रहना चाहिए और अपनी गरिमा को कायम रखते हुए काम करते रहो, क्योंकि जब आप ये सोच रहे होते हो कि जिंदगी में सब कुछ एकदम बढ़िया चल रहा है, तो पता नहीं अचानक कब लाइफ आपको हार्ड हिट कर देती है। Shah Rukh Khan ने वहां मौजूद सभी लोगों को इंस्पायर करते हुए ये भी कहा कि जब जिंदगी में मुश्किल समय चल रहा हो तो उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए और एक सच्ची कहानी बयां करनी चाहिए।